जहें दोस्तों बंदे मातरम मनिपूर से जो वीडियोस निकल कर सामने आएं उसके बाद भारत में काफी आउट रेज है और भारत में काफी लोग उसका विरोध कर रहे हैं प्लस सरकार के उपर, केंदर सरकार के उपर और राजसरकार के उपर भारी दवाव बनाया जा रहा है कि वहाँ पर आप एक्शन लीजिए और कैसे भी करके मनिपूर की स्थिति को कंट्रोल में लाइए तो ऐसे में अब यहाँ पर सिर्फ भारत में इसकी बात नहीं हो रहे है वलकि विदेशी भी अब इस मामले में अपनी दखल अंदाजी दर्ज कराने की कोशिश कर रहे है दरसर मनिपूर में लंबे समय से हिंसा भड़की हुई है जो की थमने का नाम नहीं ले रही इसमें सौ से भी जादा लोगों की मृत्ति हो चुकी है जबकि सेक्ड़ों लोग घायल हुए है वही हज़ारों लोग इस समय बेघर हैं जो राहाच शिवरों में रहने के लिए मजबूर है इन सब के बीच में अमेरिका ने भी मनिपूर में शान्ती की बहाली के लिए मदद की पेशकरश करी है भारत में अमेरिकी राज़दूत ने गुरूवार को कहा कि मनिपूर में हिंसा एक मानवी समस्या है और उन्होंने पूरोत्तर राज़ में शान्ती बहाल होने की प्राड़सना भी करी कोलकाता में अमेरिकन सेंटर में प्रेस कॉन्फरेंस के दोरा अमेरिकी राज़दूत एरिक गार्सेटी ने कहा कि मुझे पहले मनिपूर के बारे में बोलने दीजिए हम वहां शान्ती के लिए प्राड़सना करते है जब आप हमसे संयुक तुराज अमेरिका के चिंता के बारे में पूछते है तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई राज़नतिक समस्या है मुझे लगता है कि एक मानवी समस्या है उन्होंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि जब हम बच्चों और व्यक्तियों को उस तरह की हिंसा में मरते हुए देखते हैं जो हम इस समय मानिपुर में देख रहे हैं तो हमें इसकी चिंता करने के लिए भारती होने की जरूरत नहीं है। हम जानते हैं कि शांती कई अच्छी चीज़ों के लिए मिसाल है। यहां पूर्वत्तर और पूर्व में कई अन्य अच्छी चीज़ें हैं और वे शान्ती के बिना जारी नहीं रह सकती हैं। अमेरिका की सहायता की पेशकर्ष करते हुए उन्होंने आगे कहा कि अगर पूछा जाये तो हम किसी भी तरह से सहायता करने के लिए तैयार हैं। पूर्व और भारत के अतरपूर राज्य अमेरिका के लिए मायने रखते हैं। यहाँ की लोग यहाँ की जगे हैं। इनकी श्मता और इनका भविश्य हमारे लिए काफी जादा मायने रखता है। कॉंगर्स निता मनीश तिवारी ने भारत में अमेरिकी राजदूत के बयान पर प्रतिक्रिया दी है मनीश तिवारी ने कहा कि सारवजनिक जीवन के चार दशकों में जहां तक मुझे याद है मैंने कभी किसी अमेरिकी राज़दूत को भारत के आंतरिक मामलों के बारे में इस तरह का बयान देते हुए नहीं सुना हम दिन दशकों से पंजाब, जमो कश्मीर, उत्तरपूरु में चुनौतियों के सामना किया है और चतराई और बुदिमानी से उन सब पर विज़ए पराप्त करी मुझे राउट है कि क्या नए अमेरिकी राज़दूत एरिक गारसेटी अमेरिका भारत संबंदों के जटल और यातनापूर्ण इतिहास और हमारे इस आंतरिक मामलों में कतेतिया वास्तविक नेक इरादेया दुर्भावनापूर्ण हस्तशेव के बारे में हमारी सम्विदन शीलता से परिचत है बतादे कि अनुसुचित जन जाती का दरजा देने की मैतई समुदाय की मांग के विरोध में तीन मई को पहाड़ी जिलों में आदिवासी एक जुटता मार्च आयुद किया जाने के बाद राज्य में पहली बार हिंसा भड़कुटी थी और अब तक करीब सौ से भी जादा लोग की सिम्रत्य हो चुकी और कई सो लोग घायल हुए है वही हजारों लोगों ने रहाच शिवरों में भी शरन ली है तो यहाँ पर एक सवाल उठता है कि मैतई आखिर क्यों मांग रहे हैं जन जाती के दरजा तो इसके जवाब मिलता है कि मनिपूर में मैतई समुदाय के आबादी करीब 53 फीजदी से जादा है यह गैर जन जाती समुदाय हैं जिनमें जातर हिंदू हैं वहीं कुकी और नगा की आबादी 40 फीजदी के असपास है राज में इतनी बड़ी आबादी होने के बावजूद मैतई समुदाय सिर्फ घाटी में ही बस सकता है मनिपूर के 90 फीजदी से जादा इलाका पहाडी है और सिर्फ 10 फीजदी ही घाटी पहाडी इलाकों पर नगा और कुकी समुदाय का तो घाटी में मैतई समुदाय के तब दबा है मनिपूर में एक कानून इसके साथ घाटी में बसे मैती समुदाय के लोग पहाडी इलाकों में नहीं बस सकते और नहीं जमीन खरीद सकते हैं लेकिन पहाडी इलाके हैं बसे जनजाती समुदा है क्योंकि और नगा घाटी में बस भी सकते हैं और जमीन भी खरीद सकते हैं। पूरा मसला इस बात पर है कि 53 फीजदी स्थी जादा आबादी सिर्फ 10 फीजदी वाले इलाके में रह सकती हैं। लेकिन 40 फीजदी आबादी के दबदबा 90 फीजदी से भी ज़्यादा इलाके पर हैं। वहीं जर्मनी के वाइस चांसलर ने भी मनिपूर में जारी हिंसा पर टिपणी करी है। जर्मनी के टिपणी इसलिए भी मायने रखती है क्योंकि हाली में मनिपूर की स्थिती को लेकर यूरोपी यूनियन की संसिद में बी चर्चा करी गई थी। प्रस्ताव में भारत सरकार से अग्रह किया गया था कि शांती स्थापत करने के लिए सरकार तुरंत जरूरी कदम उठाए। जर्मनी के वाइस चांसलर रॉबर्ट हैबेक से जब पूछा गया क्या भारत से मनिपूर में जारी हिंसा की स्थिती को लेकर चर्चा होगी तो हाली में ये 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 बैयान कल सुबे आने के गुरुवार को दिल्ली पहुचने के बाद प्रेस से बाचीत में दिया। जर्मनी के वाइस चांसलर रॉबर्ट हैबेक अपनी तीन दिवसी यातरा पर गुरुवार को भारत पहुचें। मानिपुर हिंसा तीन माई को उस वक्त भड़की जब प्रदेश की बहुचंकिक मैतई समुदाय को जनजाती का दर्जात दिये जाने की मांग के खिलाव माइनॉर्टीज कोकी आदी जनजाती समुदायों ने एक रैली निकाली थी। यह रैली हिंसक हो गई और मैतई समुदाय पर हमले किये गए। आज अस्तिति यह आ गई है कि बहुत ज़्यावा हो गई है।